हालो वेलकम आगेन आम वेलकम हेर आज़ा हित अभिलाशी शर्मा एक लंबी सीरिल चल रही है ऑन माई चैनल जानकारी हित आज आपके साथ जो नया वीडियो लेकर आया हूँ लोगड़न का पिरियड है कोविड के स्पीरिड के दोरान घरों में तो बंद है लेकिन पढ़ना है जो काम है वो करना है स्टुडेंट्स के लिए उनकी सुविधा के लिए एक नया वीडियो नया कॉंसेप्ट तो कंसेप्ट इस रिलेटिंग तोवर्ड मैक्रोएकनोमिक्स सो लेट्स ज्वाइन हीरा माई चैनल जानकारिहित विदा न्यू कंसेप्ट एक बात बात आओ आओ आज का जो कंसेप्स है वो मैक्रोएकनोमिक्स के कुछ बेसिक कंसेप्स हैं जिन पर अगर हमने क्लिरेंस नहीं की तो उलच जाएंगे तो आये जानते हैं एक नया कंसेप आओ पर आओ एक वेल्कम हा लाइठ आओ आओ न्यू क्यों कि यह आओ अज्ग कंसेप्स नहीं जानकारिहित लेट आओ जानकारिहित आओ नहीं कि पीच अष्ट एक पि इस जाएंप आओ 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 इस जानका पास्तों पूई स्विदा ना व्टिद। विवर्फ। वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, उन बेसिक कॉंसेप्स में हैं, गुड्स कोई हरान होगा, कॉमर्स वाले तो हरान होगा, गुड्स को समझाने वाला है, अरे वही वह गुड्स कोमर्स की जो गुड्स अकाउंटिंग में करते हैं, उससे थोड़ा डिफरें यह एक्नामिक्स की गूड्स है, let's talk about, what's the topic of गूड्स in economics, macroeconomics और microeconomics, what is goods, we should know about it, वस्तों क्या हैं, गूड्स refers to anything which can satisfy human wants, which is having some economic value, जिसका कोई आृर्ठिक कीमत है, वो सारी कि सारी तिंग्स जिनका कोई आर्थिक कीमत है आर्थिक वैल्यू है और जो हुमन जरूरतों को मनुप जो मानविया जरूरतों को संतुस्ट कर सकती हैं उनको हम गुड्स कहते हैं कोई सोचे इसकी उधारन लॉट अग्जाम्पल दार दे हैं पैन पैंसल मॉवाइल कार और औ अब बस्तु में हैं तो आगे का यहां उसकी तरफ बढ़ते हैं अब बात करते हैं क्ला स्फिक श्रीशन और घूर्ट की लटस्टाक है क्लासिफटेशिगेशिन ऑफ फूर्ट दफ appliesंगे स्फॉ आग्ट की ज меся miners बहूत के वांधाट होती है इस्पलासिएटिकेशिश् classification है वो है consumer goods versus capital goods consumer goods क्या है नाम बता रहा है उपभोगता वस्तुएं those goods which satisfy human wants directly are called consumer goods जिन वस्तों का सीधा इंसान ने प्रयोग किया और उसको इंसान की जरूरतों को उसने संतुस्ट कर दिया वो सबकी सब उपभोगता वस्तुएं consumer goods हैं just like cell phone mobile again same example zardier जिससे हमारी संतुस्टी होती है किसकी जो हमारी जरूरतें थी वस्तुओं से जिन वस्तुओं से हमारी जरूरतों की संतुस्टी होती है जिनकी एक economic value है उन सभी को हम क्या कहतें है Consumers goods for example consumer goods की जाब बात करते हैं जो consumer goods हैं उसकी वी आगे classification है उसकी भी classification है, वो classification क्या है? Durable consumer goods, semi-durable consumer goods, non-durable consumer goods and services as well, ये ध्यान रखना होगा, consumer goods में हम services को भी शामिल कर लेते हैं, क्योंकि service भी तो जो वस्तों के साथ सेवाएं भी तो हमारी जरूरतों को पूरा करती हैं, So consumer goods में, जो durable consumer goods हैं, which means, टिकाओ, जो लंबे समय तक चलती हैं, these are those consumer goods which can be used for a long period of time, जिनको हम लंबे टाइम तक यूज कर सकते हैं, और बार बार रे यूज कर सकते हैं, repeatedly we can use them, and one more, maximum consumer goods are of high value, उनकी किमत भी जातर ज़्यादा होती है, for example, we can say cell phone, car, car, truck, ये सब की सब consumer goods हैं, और durable हैं, क्योंकि लंबे टाइम तक चलने वाली हैं, semi-consumereable, semi-durable consumer goods, semi-madलव अर्ध, जो टिकाओ तो हैं, बर थोड़ा कम, अर्ध, टिकाओ, भोकता वस्तुएं, these are those goods which can be used for a limited period, that period is less than the long period, जिससे कहते हैं, durable consumer goods, उनसे तो कम है, उनको हम यूज कर से हैं, for example, crocker, cloth, ये सब की सब, semi-durable consumer goods हैं, चलती हैं, वो ठीक है, जिसकी संभाल होगी, वो के मेंने तो 10 सल से cups को संभाल के रखा है, crocker को, वो भी, वो भी आपके लिए consumer, durable consumer goods हो सकती हैं, जोनली, जोनका general trend है, वो तुट जाते हैं, कपड़े हैं, दो साल, तीन साल पहने हैं, खता, machinery है, लेकिन machinery को लंबे टाइम तक यूज किया, सेल फोन हैं, लंबा टाइम है, बट आज कल के जो generation है, फो टुट जनरेशन, सेल फोन इस also going towards a semi durable consumer goods, क्योंकि जल्दी जल्दी बदलने लाग जाते हैं, तोट जाते हैं, ज्यादा यूज करते हैं, तीसरा है, non durable consumer goods, नाम बता रहा है, गय टिकाओ, जो टिकती नहीं है, आई इसी goods को हम single use consumer goods भी कह सकते हैं, जिनको non durable consumer goods कहते हैं, यूज किया उसकी उप्योगिता को, यूज किया और satisfaction की अपनी, और वस्तु खतम, दूद पिया खतम, आईस क्रिम लेकर आए, खतम, यूज करते जा रहे हैं, और खतम हो जाती हैं, ऐसी वस्तु को हम non durable consumer goods को कहते हैं, किया अथिय। other classification of consumer gets the services we should discuss this concept before we are talking about other concepts about consumer and other goods services kya services are non-material goods these services also satisfy human wants and have common have economic value not common economic value उनकी भी केमत है डॉक्टर ने सर्विस दी लायर ने हैं टीचर ने हैं मैं यहां पर बोलने जारू यह सबकी सब जो services हैं यह सबकी सब consumer goods की एक और variety है टाइप है next जिसकी बात कर रहे थे वो थी capital goods पुझी गत वस्तुएं पुझी गत वस्तुएं क्या हैं पुझी पैसा business yes commerce वाले तो समझते होंगे those goods which help in production of goods and services जो वस्तुएं goods और services की production में help करती हैं उनको हम क्या कहते हैं capital goods these goods are in the form of generally in fixed assets because fixed assets generally used in a production process and one thing more capital goods are generally going to use for a long period of time and it's have high value high monetary value for example plant machinery ये सबकी सब capital goods है capital goods के बारे में एक बात साफ ये दूसरी वस्तों की पैदावर में help करती है long period हम इसको use कर सकते हैं वक्त के साथ इसमें depreciate होती है इनको replace करना पड़ता है but after long period अगर कोई accidental case ना हो assumptions तो ऐसे बहुत होती है किन्तु प्रण्तु हम बहुत पे लगाता है लेकिन जो journal trend है जब हुँ किसी concept को discuss करते हैं ये बात हमें समझनी होगी अब एक स्वाल और पैदा हुआ all machines are not capital goods मतलब मैं क्या कह रहा हूँ ध्यान से क्या सारी की सारी जो machinery है वो तो लंबे time तक चलने वाली है production process में use हो सकती है क्या सारी machine है capital goods होगी no it should be keep in mind अगर हम उसी machine को factory में use कर रहे हैं then it is called capital goods if that machinery is going to be used at home for personal use we have a seeing machine at home just for needs to satisfy the needs at home घर के कुछ कपडे सीने है तो वो वाली machinery कभी भी capital goods may include नहीं होगी it should be keep in mind then that machinery is going towards consumer goods similarly all capital goods are producer goods ये सवहल प्यादा होता है all capital goods are producer goods yes all capital goods are producer goods जो capital goods होती है वो producer goods हो सकती है yes but all producer goods are not capital goods पर सारी की सारी जो production करने वाली goods है वो producer goods हो ऐसा कुछ भी नहीं producer goods है क्या producer goods all those goods which are used in production process वो सारी वस्तों जो production process में use होती है उनको हम producer goods कहते है fix assets such as planter and machinery, raw material ये सारी की सारी producer goods जी तो है इनसे हम वस्तों में पैदा करते है so consumer goods और capital goods में जो difference है हमें उसको भी समझना होगा consumer goods, human wants को satisfy करती है capital goods, production process में help करती है जो consumer goods है वो goods in a direct demand है जबकि जो जिसकी हम बात करें capital goods वो derived demand है, production demand नहीं है उनको और वस्तों में पहला करने में हमने use करना है सिधा पर यह उसका नहीं हो रा expected life of consumer goods कुछ बातां को छोड़कर consumer goods की expected life जो होती है सिर्फ durable को छोड़कर थोड़ी कम होती है, shorter होती है और बहुत कम भी होती है और expected life of capital goods कुछ को छोड़कर ज़्यादार, longer period of life होता है अगर हम examples की बात करें consumer or capital goods की swing machine with a house old क्या है यह एक व्यक्ति है, घर में machine यूज़ कर रहा है, क्या है वो naturally consumer goods अगर वही swing machine factory में यूज़ हो रही है another production person वहाँ पर कपड़े बेच कर branded कपड़े बना रहे हैं, हम भीज रहे हैं, उसको sell out कर दें तो वो क्या बनगी capital goods परसनल कार है consumer goods, अगर वही कार हम किसी taxi के दूर पर यूज़ कर रहे है उसको, a driver using it as a taxi then that car is known as capital goods furniture घर का है then it's consumer goods अगर वही furniture रेस्टोरेंट में यूज़ हो रहा है business hub है वो तो वो क्या हो गया capital goods these are the basic difference so, concept क्या बना कि consumer goods और capital goods जो first इसकी classification की बात करते हैं हम, वो यही है हमें इस concept को समझना होगा immediately एक और वीडियो आने वाली है उसमें जो दूसरी variety है goods के regarding final goods, intermediate goods हम दूसरी concepts में goods को भी classify कर सकते हैं उसकी जर्चा होगी बहुत जल्द वो वीडियो आपके सामने आने वाली है अगर आपको consumer goods और capital goods के regarding कोई concern है कोई बास समझ नहीं आ रही comment कीजिए जब मैं next वीडियो आपको पास भेज रहा हूँ जा उसके बाद in comment में भी आपको satisfy करने की कोशिश करूँगा बात को समझाने की कोशिश होगी आप समय चर्चा होगी अगर ये वीडियो बसान दाई दूसरों को share कीजिए तांकि COVID के tough period में से बच्चे इसका फाइदा उठा सकें क्योंकि अगर हम online study पे कुछ वीडियो को संभाल कर रखते हैं तो मुश्किल भी होता है तो इसी का जरिया मेंने निकाला कि इसको YouTube पर डाला जाए YouTube पर कभी भी दे सकते हैं memory की समस्या खतम mobile से आप कभी भी मेरे channel जानकर हीद पर जाए commerce और economics से related और certain जो social awareness की जो चीज़े हैं उन से related कुछ वस्तु हैं कुछ मेंने वीडियो बनाए हैं you can see there जानकर हीद चैनल पर एक नई वीडियो के साथ जल्दी आने वाला हूँ तब तब थैंक्यू घरी वाज